वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर सुबोध अग्निहोत्री, अध्यक्ष पत्रकारिता एवं जनसंचार विभाग। मित्रों, देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। इसी कड़ी में हर शैक्षिक संस्थान आज़ादी के लिए आहुति देने वालों की याद में किसी न किसी रूप में कार्यक्रमों का आयोजन कर रहा है। वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय का पत्रकारिता विभाग भी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम और मीडिया विषय पर मंथन कर रहा है। इसी कड़ी में मुझे स्वतंत्रता संग्राम और विज्ञान संचारकों का योगदान विषय पर अपनी बात रखने का मौका मिला है। मित्रों, स्वाधीनता आंदोलन के कालखंड में हिंदी पट्टी की विज्ञान पत्रकारिता शनैः शनैः प्रगति करती रही। इस कालखंड में विज्ञान लेखकों और संचारकों ने समाज में विज्ञान के प्रति काफ़ी जागरूकता फैलाई। अब बात उन शोधकर्ताओं और विज्ञान संचारकों की करते हैं जिन्होंने निडरता और दृढ़ता से अपने कार्य की बदौलत भारतीय विज्ञान जगत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व विज्ञान परिवेश में अपनी अलग अलग पहचान बनाई। इसमें सबसे पहले हैं डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार। 1833 में जन्मे डॉक्टर सरकार ने चिकित्सा के क्षेत्र में बड़ा काम किया। अठारह में उन्होंने इस बात के लिए अभियान चलाया कि देश में एक राष्ट्रीय विज्ञान एसोसिएशन बनाई जाए और उसमें केवल और केवल भारतीयों का सहयोग लिया जाए। जो भी फंड इकट्ठा हो उसे देश के बुनियादी वैज्ञानिक ढांचे को मजबूत करने में लगाया जाए। 1876 में डॉक्टर सरकार ने कलकत्ता में ही Indian Association for the Cultivation of Science जैसे संस्थान की स्थापना की, जिसका उद्देश्य था फंडामेंटल रिसर्च को बढ़ावा देना। डॉक्टर सरकार वास्तव में अंग्रेजी शासन की नीतियों के प्रबल विरोधी थे। इसी कड़ी में दूसरा नाम आता है महान वैज्ञानिक प्रफुल्ल चंद्र रे का। वो एक ऐसे रसायन शास्त्री थे जिन्होंने अपनी मेधा के बल पर Bengal chemical and pharmaceutical company स्थापित की, कंपनी का विस्तार किया और आत्मनिर्भरता की एक मिसाल पेश की। उनकी तारीफ खुद महात्मा गांधी ने की। खुद रे साहब का मानना था कि भारत आर्थिक प्रगति तब तक नहीं कर सकता जबकि उसे आज़ादी नहीं मिल जाती। वो महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस दोनों से काफ़ी सहानुभूति रखते थे। 1924 में असहयोग आंदोलन के दौरान रे ने घोषणा की कि विज्ञान प्रतीक्षा कर सकता है लेकिन स्वराज नहीं कर सकता है, और इसके बाद प्रशासन ने उन्हें वैज्ञानिक की आड़ में एक क्रांतिकारी के रूप में पहचाना।
इसी कड़ी में अगले वैज्ञानिक हैं चंद्रशेखर वेंकट रमन, यानी सी वी रमन। तमिलनाडु में 1888 को जन्मे सी वी रमन ने प्रकाश के प्रकीर्णन पर उत्कृष्ट शोध कार्य करते हुए 1930 में भौतिकी का प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार जीता। आपके इस कार्य को रमन इफेक्ट के नाम से भी जाना जाता है। 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट की खोज हुई थी, तभी आज हम 28 फरवरी को हर साल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं। ये ऐसा कालखंड था जिसमें भारतीयों की अंग्रेजी सरकार द्वारा प्रताड़ना की जाती रही और आखिरकार वैज्ञानिक सी वी रमन ने इन झंझावातों से निकलकर अपने को ऐसे स्थापित किया जिससे भारतीय वैज्ञानिक परिवेश को एक नया आयाम मिला, जिस पर हर भारतीय को नाज है। अगले वैज्ञानिक हैं जगदीश चंद्र बसु। वर्ष अठारह सौ अट्ठावन में ढाका के पास विक्रमपुर गांव में आपका जन्म हुआ। पिता ब्रिटिश सरकार में मजिस्ट्रेट थे, लिहाजा आपका लालन पालन अच्छे ढंग से हुआ। अठारह सौ सत्तासी में बसु की शादी हो गई और उनकी पत्नी अबला देवी भी मेडिकल की छात्रा थी। प्रारंभिक शिक्षा के बाद बसु ने कलकत्ता के जेवियर कॉलेज में अपनी पढ़ाई पूरी की। स्नातक के बाद चिकित्सा की पढ़ाई के बाद वो लंदन गए। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से पढ़ाई पूरी करने के बाद डॉक्टरेट की डिग्री के साथ वो भारत लौटे और कलकत्ता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में सीधे प्रोफेसर नियुक्त हुए। लेकिन उनकी नियुक्ति आधे वेतन पर हुई। अंग्रेजी नीति के विरोध में उन्होंने तीन साल तक बिना वेतन अध्यापन कार्य किया। वो समान कार्य और समान वेतन के पक्षधर थे। बाद में कॉलेज प्रबंधन को झुकना पड़ा और पूरा वेतन उन्हें दिया गया। जगदीश चंद्र बसु ने लगभग उन्यासी वर्षों तक विज्ञान की सेवा की और कलकत्ता में ही बोस इंस्टीट्यूट की स्थापना भी की। इसी कड़ी में अगले वैज्ञानिक हैं मेघनाथ साहा। ये एक ऐसे खगोल विज्ञानी थे जिनकी जिज्ञासा ने ही उन्हें वैज्ञानिक बना दिया और तारे के अंदर की बात को उजागर किया। अठारह सौ तिरानवे में जन्मे साहा बचपन से ही बहुत मेधावी थे। स्वतंत्रता संग्राम उन दिनों चरम पर था और उसका प्रभाव साहा पर भी पड़ा। साहा जिस स्कूल में शिक्षा ग्रहण कर रहे थे, वहां जब बंगाल के गवर्नर मुआयना करने आए तो इस स्कूली बच्चों के साथ मिलकर साहा ने उनका विरोध किया और बाद में उनका वजीफा रोक दिया गया, लेकिन वो डिगे नहीं और प्राइवेट कॉलेज में दाखिला लेकर अपनी परीक्षा पास की। एमएससी करने के बाद मेघनाथ साहा भारतीय वित्त विभाग में चयनित हुए, लेकिन क्रांतिकारियों से रिश्तों के कारण उन्हें सरकारी नौकरी नहीं दी गई। वो ट्यूशन पढ़ाते रहे और अपना लेखन कार्य करते रहे। इसके अलावा वो शोध कार्य में भी अपना समय व्यतीत करते रहे। वास्तव में मेघनाथ साहा एक वैज्ञानिक ही नहीं, सामाजिक कार्यकर्ता भी थे।
साथियों, ये वे बड़े नाम हैं जिन्होंने विज्ञान लेखन की दुनिया में अपना सिक्का जमाया। अब कुछ ऐसे नाम हैं जिन्होंने विज्ञान लेखन की विजय पताका समय समय पर फहराई। इसमें पंडित बालकृष्ण भट्ट, पंडित लक्ष्मी शंकर मिश्र, कुंज बिहारी लाल, मुंशी नवल किशोर, विशंभरनाथ शर्मा, प्रोफेसर त्रिभुवन कल्याणदास गज्जर, महामना मदन मोहन मालवीय, बाबू तोताराम, पंडित किशोरी लाल गोस्वामी, महेश शरण, गोवर्धन, नागेंद्र नाथ बसु, कृष्ण वल्लभ द्विवेदी, हेमचंद्र मिश्र, सत्यपाल, राहुल सांकृत्यायन, रविंद्रनाथ ठाकुर, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर गोरख प्रसाद, श्रीनाथ सिंह, कृष्णकांत गुप्ता, हीरालाल खन्ना, प्रोफेसर फूलदेव सहाय वर्मा और राजेंद्र गुप्त आदि शामिल हैं। इस प्रकार देश को आज़ादी मिलने के समय तक विज्ञान और चिकित्सा के क्षेत्र में शोधकर्ताओं ने अपना खासा योगदान दिया। इसमें भारतीय जनमानस में विज्ञान के प्रति लोगों की जागरूकता और रुचि बढ़ी। विज्ञान की सामग्री का प्रकाशन भी अखबारों और पत्र पत्रिकाओं में खूब किया गया। देखा जाए तो पूरी कहानी का सार है कि भारतीय विज्ञान लेखकों, पत्रकारों का आज़ादी के आंदोलनों में खासा योगदान रहा। इसके साथ ही पुरुषों की तर्ज पर महिला वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं ने भी चिकित्सा और विज्ञान के क्षेत्र में अपनी खोजों से नए कीर्तिमान स्थापित किए। विज्ञान संचारकों ने उनके योगदान को हमेशा की तरह अपने अखबारों और पत्रिकाओं में सर्वोपरि रखा। अगली कड़ी में हम महिला शोधकर्ताओं के योगदान पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।